नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। सात महिलाओं ने थामी pm modi के सोशल मीडिया अकाउंट की बागडोर, साझा कर रही हैं प्रेरणादायक कहानियां। जी हां, प्रधानमंत्री narendra modi ने रविवार को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की बधाई दी। उन्होंने बताया कि उनके सोशल मीडिया अकाउंट से दिन भर सात महिलाएं अपनी जीवन यात्राएं साझा करेंगी। प्रधानमंत्री modi ने ट्वीट किया कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की बधाई, नारी शक्ति की भावना और उपलब्धियों को सलाम करते हैं। जैसा कि मैंने कुछ दिन पहले कहा था कि मैं आज के लिए विदा लेता हूं। आज दिन भर सात महिलाएं अपनी जीवन यात्रा साझा करेंगी और संभवतः मेरा सोशल मीडिया अकाउंट्स के माध्यम से बातचीत भी करेंगी। इससे पहले प्रधानमंत्री modi ने कहा था कि भारत में देश के सभी हिस्सों में महिलाओं की उपलब्धि है। इन महिलाओं ने कई क्षेत्रों में शानदार काम किया है। उनके संघर्ष और आकांक्षाएं लाखों लोगों को प्रेरित करती हैं। आइए हम ऐसी महिलाओं की उपलब्धियों का जश्न मनाते हुए उनसे सीखें। यस बैंक के फाउंडर राणा कपूर को घंटों की पूछताछ के बाद ईडी ने किया गिरफ्तार। जी हां, प्रवर्तन निदेशालय ने यस बैंक के संस्थापक राणा कपूर को धन शोधन के आरोपों के तहत तड़के गिरफ्तार कर लिया। अधिकारियों ने बताया कि बैंकर को तड़के करीब तीन बजे धन शोधन निवारण कानून के प्रावधानों के तहत गिरफ्तार किया गया, क्योंकि वह जांच में कथित तौर पर सहयोग नहीं कर रहे थे। केंद्रीय एजेंसी ने कपूर के आवास पर शुक्रवार रात को छापा मारा था, जिसके बाद 20 घंटे से अधिक समय तक चली पूछताछ के बाद बेलार्ड ए एस्टेट में ईडी के कार्यालय में कपूर को गिरफ्तार कर लिया गया। यह गिरफ्तारी तब हुई है जब इस निजी बैंक में वित्तीय अनियमितताओं और इसके संचालन में कुप्रबंधन के आरोप सामने आए हैं और आरबीआई एवं केंद्र सरकार ने इसके मामलों को नियंत्रित करने के लिए कार्रवाई शुरू की है। सीएम कमलनाथ ने ब्लॉग में लिखा, प्रार्थना करता हूं हनुमान जी भाजपा को मर्यादा और संयम दें। जी हां, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ ने राज्य में चल रहे राजनीतिक घटनाक्रम को लेकर भाजपा पर बड़ा हमला बोला है। उन्होंने कहा कि सत्ता लोलुप नेताओं ने राज्य के गौरवशाली इतिहास और वैभवशाली विरासत को कलंकित करने की कोशिश की है। राज्य में बीते पाँच दिनों से सरकार को अस्थिर करने के लिए विधायकों की खरीद फरोख्त की चर्चाएं जोरों पर हैं। इसी को लेकर मुख्यमंत्री कमलनाथ ने अपने ब्लॉग में लिखा कि मैं यह कभी कल्पना नहीं कर सकता कि सत्ता की लोलुपता भाजपा के नेताओं को इस कदर नैतिक पतन की ओर ले जाएगी कि वे प्रदेश के नागरिकों के प्रजातंत्रीय निर्णय को ही सौदेबाजी करने लगेंगे। आज सचमुच भाजपा नेताओं के इस अशोभनीय आचरण ने मध्य प्रदेश के गौरवशाली इतिहास और वैभवशाली विरासत को कलंकित करने की कोशिश की है।
महिला दिवस पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और गृह मंत्री amit shah समेत इन नेताओं ने दी शुभकामनाएं। जी हां, रविवार को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जा रहा है। इस दिवस को मनाने के पीछे विभिन्न क्षेत्रों में सक्रिय महिलाओं के प्रति सम्मान प्रकट करने का दिन है। महिला दिवस पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद समेत कई दिग्गज नेताओं ने महिलाओं को शुभकामनाएं दी। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने अपने ट्वीट में लिखा कि आइए अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर हम सब महिलाओं की सुरक्षा और सम्मान सुनिश्चित करने का संकल्प दोहराएं, जिससे कि वे अपनी इच्छा अनुसार अपनी आशाओं व आकांक्षाओं को पूरा करने की दिशा में निर्बाध रूप से आगे बढ़ती रहें। गृहमंत्री amit shah ने भी अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर शुभकामनाएं दी। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर बधाई। मैं नारी शक्ति को नमन करता हूं, जिन्होंने समय-समय पर हमारे समाज को आकार देने और पोषण करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। महिलाएं हमेशा हमारे जीवन की मशाल की वाहक रही हैं। उनकी निस्वार्थता और बलिदान को किसी भी भूमिका में नहीं रखा जा सकता। यस बैंक के खाताधारकों को बड़ी राहत, अब एटीएम से निकाल सकते हैं रुपए, बैंक ने ट्वीट करके दी जानकारी। जी हां, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा नियंत्रण में लिए जाने के कुछ दिनों बाद यस बैंक के खाताधारकों के लिए अच्छी खबर आई है। बैंक ने ट्वीट करके अपने ग्राहकों को सूचित किया है कि वे अब अपने डेबिट कार्ड के जरिए एटीएम से पैसे निकाल सकते हैं। आपको बता दें कि प्रवर्तन निदेशालय ने रविवार को मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में भारत के सबसे हाई प्रोफाइल बैंकरों में से एक यस बैंक के संस्थापक राणा कपूर को गिरफ्तार कर लिया है। यह ट्वीट उन हजारों यस बैंक ग्राहकों के लिए राहत लेकर के आया है जो महीने में पचास हजार रुपये प्रतिमाह निकालने के फैसले के बाद रोजाना बैंक के बाहर लाइनों में लग रहे थे।